तो करीब बीस मंत्री विधायक पहुंचे हैं मुख्यमंत्री आवास पर और शांति धारीवाल, गोविंद सिंह डोटासरा, महेश जोशी, सालेह मोहम्मद, टीकाराम जूली, भंवर सिंह भाटी, भजनलाल जाटव, प्रमोद जैन भाया, हरीश चौधरी, महेंद्र चौधरी, बाबूलाल नागर, रामलाल जाट, जोगिंदर अवाना, राजेंद्र गुढ़ा, संदीप यादव, लखन मीणा, रफीक खान, जौहरीलाल मीणा, रघुवीर मीणा, शकुंतला रावत मुख्यमंत्री आवास पर पहुंचे हैं। मंत्री अर्जुन बामणिया पहुंचे हैं मुख्यमंत्री आवास पर। गंगा देवी और बलजीत यादव सरेखे तमाम जो नेता हैं, जो विधायक हैं, पहुंचे हैं सी एम आर पर मुख्यमंत्री से मुलाकात करने के लिए। तो इस वक्त की बड़ी खबर, इस वक्त हॉटस्पॉट बना हुआ है मुख्यमंत्री आवास, जहां तकरीबन बीस मंत्री और विधायक पहुंच चुके हैं और इसमें वो लोग शामिल हैं, वो विधायक मंत्री शामिल हैं जो कि कल की मीटिंग में शामिल नहीं हुए थे, लेकिन आज जब उनसे संपर्क साधा गया, उनसे बातचीत की गई, उसके बाद तमाम मंत्री विधायक जो कल नहीं पहुंच पाए थे, आज वो मुलाकात करने के लिए मुख्यमंत्री आवास पहुंचे हैं। इससे पहले कुछ अफसर भी गए थे इंटेलिजेंस के, जिन्होंने कानून व्यवस्था को लेकर रिपोर्ट सौंपी थी मुख्यमंत्री को। थोड़ी देर के बाद वो भी ब्रीफ किया जाएगा। लेकिन एक तरफ SOG की जो टीम है पूरे मामले की जांच पड़ताल कर रही है, इसमें ई सी बी की टीम, ए टी एस की टीम भी लगातार छानबीन कर रही है। नोटिस जारी किया गया है, सचिन पायलट को भी नोटिस दिया गया है, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को भी। इसके साथ ही तमाम और जो विधायक हैं वो भी बताया जा रहा है कि बीस से बाईस विधायक ऐसे हैं जिनको नोटिस जारी किया गया है और जल्द से जल्द उनको जवाब भी देना है। आपको बता दें कि मुख्य सचेतक महेश जोशी को भी जवाब देने के लिए कहा गया, क्योंकि शिकायत सबसे पहले उनकी तरफ से दर्ज करवाई गई थी। आपको याद होगा कि हमारे विधायकों को तोड़ा जा सकता है, बी जे पी की तरफ से ये साजिश की जा रही है। हालांकि वो साजिश तब नाकामयाब हो गई थी जब राज्यसभा के चुनाव हुए थे। उस दौरान भी हमने देखा था, क्योंकि खरीद फरोख्त की जो बातें उठी थी वो राज्यसभा चुनाव से कुछ वक्त पहले ही उठी थी और इसी स्थिति को पहले ही भांप लिया था सूबे के मुखिया ने। यही वजह है कि जो साजिश रची जानी थी उसको नाकामयाब करने के लिए कई विधायकों की बाड़ेबंदी की गई थी, उन्हें रिसोर्ट में रखा गया था। और जब राज्यसभा के चुनाव हुए, जो दावा किया गया दो सीटें जीतने का, वो सीटें जीती भी थी कांग्रेस पार्टी ने, लेकिन बी जे पी को महज एक सीट ही मिली थी क्योंकि उनका वोट रिजेक्ट हो गया था। लेकिन अब हलचल दोबारा से तेज हुई जब राज्यसभा के चुनाव संपन्न हो गए, क्योंकि आशंका पहले ही जाहिर की गई थी कि ये जो स्थितियां बनती हुई प्रदेश में फिलहाल नजर आ रही हैं, ये मामला यही नहीं ठहरेगा, ये स्थितियां आगे भी लेकर जाएंगी प्रदेश के सियासी हालात को, और वही फिलहाल नजर आ रहा है। लेकिन अब गुटबाजी की बात सामने आ रही है कि कई मंत्री और विधायक ऐसे हैं जो कि नाराज हैं, दो गुटों में बटी हुई फिलहाल पार्टी नजर आ रही है। ऐसे में कहा जा रहा है कि कई विधायक ऐसे हैं जो कि मानेसर पहुंच चुके हैं, वहां पर ही रुके हुए हैं एक होटल के भीतर। दूसरी तरफ खबरें ऐसी हैं कि सचिन पायलट फिलहाल दिल्ली में ही मौजूद हैं। विश्वेंद्र सिंह के दिल्ली में पहुंचने की जानकारी मिल रही है कि वहां पर वो सचिन पायलट से मुलाकात कर सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ कई मंत्री ऐसे हैं जो कि कल नहीं पहुंच पाए थे, लेकिन आज वो मुखिया से मुलाकात करने के लिए पहुंचे हैं। और जब मीडिया से उन्होंने बातचीत की तो उनकी तरफ से ये कहा भी गया गया कि पूरा सपोर्ट कांग्रेस के साथ है, हम मुख्यमंत्री के साथ हैं और हमारी निष्ठा जो है वो कांग्रेस के साथ ही जुड़ी रहेगी, कहीं कोई दो राय नहीं है इस बारे में। लेकिन बीजेपी हर स्थिति पर नजर बनाए हुए है और आपने कल भी देखा था कि आरोप प्रत्यारोप का दौर दोनों तरफ से चल रहा था। एक तरफ से मुख्यमंत्री की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी, लेकिन दूसरी तरफ से satish poonia ने भी उन आरोपों का खंडन किया था, उन आरोपों पर जवाब भी दिया था कि बेवजह अपने घर को संभाल नहीं पाए हैं कांग्रेसी और दूसरों पर आरोप लगा रहे हैं इस तरीके के। तो इशारों इशारों में कई बातें की गई थी, लेकिन मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा था कि ये जो कुछ भी चल रहा है प्रदेश में, ये केंद्र सरकार के इशारे पर चल रहा है और इसी वजह से हमारे विधायकों को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। लेकिन आपको बता दें कि निर्दलीय विधायक भी कई ऐसे हैं जिनको नोटिस जारी किया गया है और उन्हें जवाब देना होगा। बाबूलाल नागर को भी आपने सुना था, वो भी कह रहे थे, उन्होंने खुद हमें हार्ड कॉपी भी दिखाई थी कि मुझे भी नोटिस मिला है और मैं भी जवाब देने के लिए तैयार हूं। तो SOG का नोटिस तमाम विधायकों को दिया गया है, मुख्यमंत्री को दिया जा चुका है, उप मुख्यमंत्री को भी दिया गया है। इसके साथ ही मुख्य सचेतक महेश जोशी को भी नोटिस मिल चुका है। ये नोटिस की कॉपी आपको दिखा रहे हैं। जब बाबूलाल नागर इससे पहले मीडिया से मुखातिब हुए थे, उन्होंने कहा था कि हमारी पूरी निष्ठा कांग्रेस के साथ है और हमने बिना किसी शर्त के कांग्रेस को सपोर्ट किया है। आपको बता दें कि आज मुख्यमंत्री के आवास पर जब मुलाकात करने के लिए विधायक और मंत्री गए तो उसमें बी एस पी के भी विधायक शामिल थे, निर्दलीय विधायक भी शामिल थे, जो कि बार बार ये बात कहते रहे हैं कि हमें किसी तरीके का मोह लालच नहीं है और हम पूरे सपोर्ट में कांग्रेस के साथ हैं, हम प्रदेश के मुखिया के साथ हैं, ये बात कही गई थी। लेकिन अब गुटबाजी की, नाराजगी की भी कुछ खबरें सामने आ रही हैं कि मौजूदा संकट में पायलट के रुख से नाराजगी है। बड़ी खबर आपको बता दें, कांग्रेस आलाकमान में नाराजगी है और मौजूदा संकट में पायलट के रुख से नाराजगी। पायलट को कल दी गई थी सलाह गुरुग्राम में विधायकों की बाड़ेबंदी की खबरों का खंडन करने।